QA M Modi के हलिकॉप्टर में रहेस्ट में काले बक्से पर स्यासी बवार योग से वो चुनाओ के दूसरी चोर्ण के लिए प्रचार का काम अपने चरम पर है तमाम दलों के नेता चुनाव प्रचार में व्यस्त हैं लेकिन इस सब के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर भी जारी है इसी क्रम में कॉंग्रिस ने प्यम मोदी के चौपर से उतारे गए ब्रैक बॉक्स को लेकर बीशुपी पर गंभीर आरोप लगाए हैं साथ ही पूरे मामले की चुनाव आयूक से शिकायत भी की गई है दरसल कॉंग्रिस ने प्यम मोदी के करनाटक के चित्र दुर्ग दौरे के दौरान उनके हेलिकॉप्टर में कथित तौर पर एक संदिग्द काला बक्सा ले जाए जाने के मामले में जाँच की मांगी है कॉंग्रिस प्रवक्ता अनल शर्मा ने प्यम मोदी से पूरे मामले में सफाई मांगी है इतना ही नहीं शर्मा ने चुनाव आयूक से भी इस रहस में काले बक्से की जाँच कराए जाने की मांगी है शर्मा ने पूछा है कि आकर उस बक्से में क्या था अगर उसमें कैश नहीं था तो इसकी जाच हो जाए पार्टी ने एक वीडियो क्लिप भी चलाया जिसमें बक्से को पीम के हेलिकॉप्टर से उतार कर एक नीजी इनोवा कार में लादा गया और कहीं ले जाया गया शर्मा का आरोप है कि उनोवा SPG काफले का हिस्सा नहीं थी बकॉल शर्मा कॉंग्रिस की करनाटक एक काईने पहले ही इस संबन में निर्वाचन आयोक से शिकायत दर्ज करा दी है उनोंने आरोप लगाया कि हमने देखा कि PM के हेलिकॉप्टर के साथ तीन और हेलिकॉप्टर उड़ रहे थे लेंडिंग के बाद एक काला ट्रंक निकाला गया और उसे एक नीजी कार से ले जाया गया जो SPG के काफले का हिस्सा नहीं थी इससे पहले करनाटक कॉंग्रस के अध्यक्ष ने प्रदेश के मुखे चुनाव अधिकारी को टैक करते हुए त्वीट किया कि चित्र दुर्ग में PM मोधी के हेलिकॉप्टर से एक रहसे में बकसा उतारा गया और जल्दी से एक इनोवा मेला दा गया उन्हें ने कहा कि चुनाव आयोग को इसकी जांच करने चाहिए कि बकसे में क्या था और इनोवा किसकी थी उधर इस काले बकसे से जुड़ा वीडियो वाइरल होने के बाद कॉंग्रेस और बीजपी में जारी आरोप प्रत्यारोप के बीज प्येंच की सुरक्षा की जिम्मेदारी संभलने वाले एजनसे स्बैशल प्रटेक्शन ग्रूप यानि PSG ने सफाई दि है टेली विजन चैनलों ने सुतरों के हवाले से कहा है कि SPG ने सफाई दी है कि काले बकसे में सुरक्षा उपकरण थे आपको बता दे कि ये पूरा वाक्या 9 अप्रेल का बताया जा रहा है जब चित्र दुर्ग में पीम चुना प्रचार के लिए गई थे तो उनके हेलिकॉप्टर से एक काला बकसा उतारा गया था इंडिया नियूज वारिल की रिपोर्ट